चलिए दोस्तों, आज हम जानते हैं देवनारायण गुरुकुल योजना के बारे में। देखिए, देवनारायण गुरुकुल योजना जो है शिक्षा विभाग माध्यमिक शिक्षा विभाग द्वारा संचालित की जाती है, ठीक है। अति पिछड़ा वर्ग हेतु देवनारायण गुरुकुल योजना जो है 2011-12 में आरंभ की गई है। अति पिछड़ा वर्ग के कक्षा छह से बारह तक अध्ययनरत छात्र छात्रा जो राजस्थान के मूल निवासी हो, जिन्होंने कक्षा पाँच की परीक्षा उत्तीर्ण की हो तथा जिनके माता पिता इनकम टैक्स नहीं देते, मतलब आयकर दाता नहीं हो, उनके लिए ये योजना है, ठीक है। उनके लिए राजस्थान सरकार ने योजना चालू रखी है, जिसमें जो है प्रतिष्ठित विद्यालय है उनमें प्रवेश मिलता है और उनकी फीस और रहने की सुविधा मिलती है, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले जो ये इसको अधिकारी जो है निदेशक चलाते हैं, अतिरिक्त निदेशक, और ये किन किन के लिए है? देवनारायण गुरुकुल योजना निम्न प्रोग्राम एरिया में लागू है। इनमें देखो मोगरा जनजाति, मोगरा है, जनजाति है, मेवात है, इन क्षेत्रों के लिए है, ठीक है, इन क्षेत्रों में। और चलो इसकी पात्रता देख लेते हैं, सबसे पहले किन किन के लिए लागू है, किन के लिए नहीं है, ठीक है। तो चलिए पात्रता देखें। सबसे पहले जो है राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए जो छात्र छात्रा रहने वाला है, और छात्र छात्रा अति पिछड़ा वर्ग जैसे खां है, बंजारा है, बालदिया है, लवाना है, गाडिया लोहार है, गाडोलिया है, गुजर, गुर्जर, रायका, रेबारी, देवासी, एक ये ठीक, गडरिया, गाडरी जिनको बोलते हैं, गायदी, ये जो है आदि की हो, इनमें से कोई भी हो छात्र छात्रा तो उनके लिए है, ठीक है। और है माता पिता के आयकर दाता नहीं होने का स्वयं घोषणा प्रमाण पत्र भी लगाना पड़ेगा, इसलिए आयकर दाता नहीं होने चाहिए, ठीक है। और देखिए ये नीचे लिखा हुआ है मूल निवासी होना चाहिए, और जो अभी जनजाति बताइए उनमें से कोई भी होना चाहिए, और माता पिता के आयकर दाता नहीं होने का स्वयं घोषणा प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। और जो है छात्र छात्रा जो है नियमित अध्ययनरत होना चाहिए, कोई भी या तो राजकीय या गैर राजकीय विद्यालय में, ठीक है, नियमित अध्ययनरत होना जरूरी है, और पांचवी क्लास उत्तीर्ण जरूरी है, ये योजना है। उसके बाद में देखिए आवेदक ऑनलाइन कैसे कर सकता है, आवेदन कैसे कर सकता है, या तो ऑनलाइन या ई मित्र के माध्यम से, ठीक है, योजना की वेबसाइट है उसके माध्यम से आप नज़दीकी मित्र से जाकर के ऑनलाइन कर सकते हैं। इसके लिए देखिए एक वेबसाइट भी दी हुई है, देवनारायण गुरुकुल योजना की वेबसाइट जो है H double T P S double slash Rajasthan Shala Darpan dot nic dot in पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। देवनारायण गुरुकुल योजना के लिए जो है आवेदन का कोई शुल्क नहीं रखा गया है, ये बिल्कुल निःशुल्क है। आवेदन में मतलब आपको कोई शुल्क नहीं लगाना है, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं आपको क्या क्या दस्तावेज चाहिए होंगे। तो देखिए समर्थन दस्तावेज क्या क्या है। इसके लिए आपको एक तो मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, क्योंकि आपको बताया है राजस्थान मूल निवासी होगा तो मूल निवास प्रमाण पत्र उसके पास होना चाहिए। जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए ताकि पता चले किस कैटेगरी से आता है। आय प्रमाण पत्र की एक फोटोकॉपी और शिक्षा योग्यता की मार्कशीट, ये प्रमाण पत्र के प्रति, जैसे इसमें बताया था कि पांचवीं क्लास पास होना जरूरी है, तो उसके लिए ये योजना है। तो नीचे अन्य दस्तावेज में लिखा है pass marksheet of class five, तो पांचवीं क्लास की मार्कशीट भी जरूरी है, ठीक। स्टार जो है मतलब अनिवार्य है सारे डॉक्यूमेंट्स, ठीक है ना। इसके बाद देखिए लाभ क्या मिलेगा इस योजना से। देखिए लाभार्थी को यह लाभ जो है free residential facility and free education, मतलब रहने की फ्री सुविधा और फ्री शिक्षा मिलेगी।